Hello everyone, welcome to our channel. जब कभी आपके दांतों में दर्द होता है तो सबसे पहले हम कुछ घरेलू नुस्खे ही ढूँढने लगते हैं या फिर कभी-कभी पेन किलर भी ले लेते हैं। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कुछ ऐसे ही घरेलू नुस्खे जिससे हमें दांत के दर्द से राहत मिल सकती है। तो अब सबसे पहले बात करते हैं Salt-water के बारे में। Salt-water rinse यानी नमक के पानी से कुल्ला करने की तरकीब बहुत लोग अपनाते हैं, जिससे दांत का दर्द कम हो जाता है। ये सबसे आसान और राहतमंद तकनीक है। नमक का पानी एक नेचुरल disinfectant है, जिसे दांतों में फंसा खाना और बाकी सारे चीज़ें आसानी से निकाले जा सकते हैं। इससे सूजन कम होती है और मुंह में अगर कोई जख्म है तो वो भी ठीक हो जाती है। इसे सही तरीके से लेने के लिए एक ग्लास में हल्का सा गर्म पानी ले और उसमें आधा चम्मच नमक डाल के कुल्ला करें। नेक्स्ट ऑप्शन है Cold compress. अगर आपको कहीं पर चोट लगी है तो उस जगह बर्फ या किसी ठंडे चीज़ से सेकें। चोट लगने वाले जगह पर अगर आप ठंडा सेक लेते हैं तो उस भाग का रक्त संचालन कम होता है, जिसके वजह से सूजन कम होती है और नस भी सुन्न हो जाती है। ऐसे करने से आपको थोड़े समय के लिए दर्द से राहत मिल सकती है। ठंडा सेक लेने के लिए एक टॉवल में कुछ बर्फ के टुकड़े डालें और उसे दर्द वाले हिस्से में 15 से 20 मिनट तक सेकें। ये आप कुछ घंटों के बाद फिर से कर सकते हैं। यहाँ मैं एक इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहूँगी कि गरम सेक लेने से भी दर्द कम हो सकता है, लेकिन ये दांत के दर्द के लिए नहीं है, क्योंकि अगर वो दांत में कोई इन्फेक्शन की वजह से दर्द हो रहा है तो वो गरम सेक लेने से इन्फेक्शन आजू-बाजू फैल सकता है। Hydrogen peroxide मुंह में दर्द पैदा करने वाले bacteria को मारने में मदद कर सकता है, जिससे सूजन कम होती है। ये दांतों का मैल और मसूड़ों की सूजन दोनों ही कम कर सकता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए आपको 3% Hydrogen peroxide यूज़ करना पड़ेगा, लेकिन उसे डायरेक्ट यूज़ नहीं करना है। उसे इक्वल अमाउंट यानी समान मात्रा में पानी के साथ पतला करना है, तब जाके आप उसे माउथ वॉश जैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे कुल्ला करने के बाद फेंक देना है, निगलना नहीं है। ये बात आपको याद रखनी है। अगर आप इतिहास में देखेंगे तो बहुत सालों से लौंग का उपयोग दांत के दर्द के लिए यूज़ किया गया है। लौंग का तेल दर्द और सूजन को कम करता है। ये इसीलिए यूज़ होता है क्योंकि लौंग में यूजिनॉल है, जो एक नेचुरल एंटीसेप्टिक है। दांत के दर्द के लिए हाई क्वालिटी 100% शुद्ध लौंग का तेल खरीदे और हो सके तो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट ले। बाजार से लौंग का तेल खरीदने से पहले उसका लेबल ज़रूर चेक करें। ये घरेलू टेक्निक यूज़ करने के लिए थोड़ा सा लौंग का तेल कॉटन पे ले और जहाँ दर्द है वहाँ लगाएं। आप चाहे तो लौंग का तेल को पतला कर सकते हो थोड़ा सा ऑलिव ऑयल या पानी डाल के।
इस कॉटन के गोले को आपको मुंह में 20 मिनट तक रखना है और उसके बाद नमक वाले पानी से कुल्ला करना है। इसे निगलना नहीं है। ये प्रोसेस आप तीन से चार घंटे में रिपीट कर सकते हो। आप लौंग का तेल छोटे से पानी के ग्लास में डाल के कुल्ला करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, बट एक चीज़ याद रखना, लौंग का तेल ज़्यादा यूज़ करने से आपको मसूड़ों में जलन हो सकती है। पेपरमिंट टी बैग्स मसूड़ों की सेंसिटिविटी और दांत का दर्द कम करने के लिए भी यूज़ होता है। आप इस्तेमाल किए हुए टी बैग्स दर्द वाले जगह पे लगा सकते हो, बट ध्यान रहे कि वो ज़्यादा गर्म ना हो। टी बैग बस हल्का सा गर्म होना चाहिए, या फिर आप पेपरमिंट टी बैग थोड़े समय के लिए फ्रीजर में रख के भी फिर से इस्तेमाल कर सकते हो। लहसुन से भी हमें दांत के दर्द में राहत मिल सकती है। लहसुन के एंटीबायोटिक और बाकी औषधि गुणों की वजह से दांत का दर्द कम करने में मदद मिलती है। ये नुस्खे को यूज़ करने के लिए आपको लहसुन को पीस कर उसका एक पेस्ट बनाना है जो आप दर्द वाले जगह पर लगा सकते हैं। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा नमक भी मिला सकते हैं या फिर लहसुन की एक कली भी चबा सकते हैं। दांत का दर्द और मसूड़ों से खून आने वाले प्रॉब्लम्स को भी आप घर पे ही ठीक कर सकते हो। इसके लिए आपको हींग यूज़ करना है। बस दो चम्मच नींबू के रस में एक चुटकी या आधा चम्मच हींग मिलाएं और फिर उसे हल्का सा गर्म करें। ये सोल्यूशन में कॉटन डुबाकर दर्द वाले जगह पर थोड़े समय के लिए रख सकते हैं। इससे आपको दर्द से जल्दी राहत मिलेगी। और भी तुरंत राहत पाने के लिए हींग को बटर या घी में फ्राई करें, जैसे यहाँ पे दिखाया गया है। वैनिला एक्सट्रैक्ट में अल्कोहल होता है जो दर्द को कम करने में मदद करता है। इसको लगाने से दांत और मसूड़े कुछ समय के लिए सुन्न हो जाते हैं। ये मुंह में कीटाणुओं को भी मार सकता है और उन जीवाणु से लड़ने में मदद भी करता है जो दांतों के सड़न का कारण बन सकते हैं। इस नुस्खे को यूज़ करने के लिए वैनिला एक्सट्रैक्ट को अपनी उंगली के नोक पे ले या फिर कॉटन पर लगाएं और उसे अफेक्टेड दांत या आसपास के मसूड़ों पर लगाएं। इससे आपको राहत ज़रूर मिलेगी। अमरूद के पत्तियों में एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जो घावों को भरने में मदद करता है। इससे आपको दांत के दर्द में भी तुरंत राहत मिलेगी। इसे यूज़ करने के लिए अमरूद के ताज़े और कोमल पत्तों को चबाएं या फिर आप माउथवॉश बनाने के लिए अमरूद के पत्तों को थोड़ा सा पीसे और उसे उबालते हुए गर्म पानी में डालें नमक के साथ। ये सोल्यूशन आप माउथवॉश जैसे यूज़ कर सकते हैं कुल्ला करने के लिए। नेक्स्ट है वीट ग्रास, जो आपके मुंह में सूजन को कम करने में मदद करता है। ये इसीलिए क्योंकि इसका हाई क्लोरोफिल कंटेंट bacteria से भी लड़ने में मदद करता है। आपके मसूड़ों से उन टॉक्सिन्स को अब्जॉर्ब करता है जिससे आपके दांत को सड़न लग सकती है। इसका सबसे असरदार तरीका है जूस बनाकर माउथ वॉश की तरह इस्तेमाल करना, नहीं तो आप वीट ग्रास को डायरेक्टली चबा भी सकते हैं।
ये सभी घरेलू नुस्खे आपको कुछ समय तक ही राहत दिला सकते हैं। ये एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं है। अगर आप प्रेग्नेंट या ब्रेस्ट फीड कर रहे हैं या आपको कोई मेडिकल कंडीशन है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। और बेहतर है दांत के दर्द के लिए डेंटिस्ट की सलाह लेना। मेडिकल से कोई पेन किलर जैसे आइब्यूप्रोफेन भी आप ले सकते हैं जब तक आपको डेंटिस्ट की अपॉइंटमेंट नहीं मिलती।